अनिला जी सुन रहे हैं आप, आप ही के सहयोगी जेडीयू के नेता हेमराज राम क्या कह रहे हैं, गलत बयानबाजी हो रही है, हिंदू स्वाभिमान यात्रा और उस पर इस तरह का बयान देना बहुत अब तो सूट करती है ना ये राजनीति, क्योंकि वोट बैंक की ही राजनीति अनिला जी, तो बटेंगे तो कटेंगे, ये बयान भी सूट करते हैं।
मेरी सबको राम राम। गिरिराज सिंह जी कुछ कहते हैं तो उसका राष्ट्रीय मुद्दा बन जाता है। तेजस्वी यादव जी जब ये कहते हैं कि अगर मुसलमानों के खिलाफ या मुसलमानों की तरफ किसी ने आंख उठाकर भी देख ली तो मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा, ये तो बहुत ज्यादा धर्मनिरपेक्ष बात कर रहे हैं कि मुसलमानों की तरफ अगर आंख उठाकर भी देख ली तो ईंट से ईंट बजा दूंगा। ठीक है, उनको पूरा अधिकार है क्योंकि माइनॉरिटीज की वकालत करते हैं। निन्यानवे प्रतिशत राजनीतिक दल इस राष्ट्र में मुसलमानों की वकालत करते हैं वोट बैंक के लिए, तो धर्मनिरपेक्ष है। भारतीय जनता पार्टी इकलौती पार्टी जो हिंदुओं का विषय भी उठाती है, अपने देवी देवताओं मंदिर का विषय भी उठाती है, भारतीय संस्कृति का विषय भी उठाती है, तो हम सांप्रदायिक हो गए। ये कौन सी परिभाषा है भाई संविधान की? संविधान को तोड़ने मरोड़ने वाले, प्रियम्बल में बदलाव लेकर आने वाले, धर्मनिरपेक्ष शब्द लेकर आने वाले कौन है? ये कांग्रेसी तो हैं। अरे बेच दिया, बिल्कुल राष्ट्र को सत्यानाश कर दिया, लुटा दिया, ये congress पार्टी की सत्यता है। हाँ, उधर महाराष्ट्र में संजय राउत जी कह रहे हैं कि यहाँ पर धर्म की बात नहीं होगी, फलाना बात नहीं होगी। अरे आप जो हैं शिवाजी महाराज को तो मानते हैं, शिवाजी महाराज भारत को क्या बनाना चाहते थे? हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते थे ना, तो त्याग दीजिए शिवाजी को भी। ये नहीं चलेगा कि आज अगर आप राजनीति कर रहे हैं, और एक महान पुरुष का नाम लेकर कर रहे हैं तो
लेकिन आपकी पार्टी तो सर्व समाज के लिए बात करने वाली पार्टी थी ना अनिला जी, सवाल इसलिए खड़ा हो रहा है ना, तो आप तो सर्वधर्म सर्व समाज की बात करने वाली पार्टी है ना, तो कैसे अचानक सिर्फ कंसोलिडेशन, आपका एक बार ये फॉर्मूला चल गया तो अब आप आगे भी इसी फॉर्मूले पर आगे बढ़ रहे हैं।
जी नहीं तो हम भेदभाव कहाँ करते हैं? हम हम भेदभाव करते कहाँ हैं? मैं उत्तर प्रदेश से आती हूँ, ठीक है ना, सबसे बड़ा सूबा, सबसे बड़ी आबादी वाला सूबा।
हम्म
मुझे एक योजना बता दीजिए जहां पर भेदभाव हो रहा हो, एक योजना। सबसे ज्यादा फायदा इन्हीं लोगों को हो रहा है। पर हाँ, अगर हम हिंदुओं की बात करेंगे और हम ये कहेंगे कि अब जो है मथुरा काशी की बारी है, तो इन्हें बड़ा कष्ट होता है, बहुत कष्ट होने लग जाता है कि भाई हिंदुओं की बात मत करो, हिंदुओं को, भगवा को आतंकवाद घोषित कर दो, तो बहुत खुश हैं, फिर आप धर्मनिरपेक्ष हो गए हैं। ऐसे तो नहीं चलने वाला है भाई, हमारा अधिकार ही नहीं है, हम अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर सकते हैं। हमारे मंदिर जो तोड़ तोड़ कर मस्जिद बना दी गई, कि हमारा अधिकार नहीं है कि हम फिर से कहें कि नहीं नहीं, यहाँ हमारे भगवान, हमारे देवता यहाँ विराजते हैं।
विनोद आ रही हूं मैं आपके पास आ रही हूं।
कृष्ण जन्मभूमि, आप बताइए, कृष्ण जन्मभूमि क्या हैदराबाद में बना दें?
हम्म
ये कौन सा तरीका होता है? काशी का इतिहास नहीं जानते हैं क्या? कभी कुतुबुद्दीन ऐबक आकर तोड़ देंगे, कभी रजिया सुल्ताना जो है तोड़कर रजिया मस्जिद बनवा देंगी, फिर औरंगजेब आ जाएंगे वो तोड़वा देंगे, और फिर जब राष्ट्र आजाद होता है धर्म के आधार पर दो टुकड़ों, टुकड़े होने के बाद finally Pooja ji, finally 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 just allow me 2 seconds.
यानी वही हिंदू मुसलमान होगा ना नीला जी, जो लोकसभा चुनाव में हुआ। हाँ,
मैं कह रही हूँ जब ये राष्ट्र के टुकड़े होते हैं धर्म के आधार पर, हम भी खुश हो जाते हैं, हमारे पूर्वज खुश हो जाते हैं, चलो वो तो बन गया इस्लामिक नेशन, अब शायद हिंदुओं की कुछ पूछ हो जाएगी। नहीं साहब, आपके मंदिर नहीं मिलेंगे, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट लेकर आएंगे। हाँ, मंदिर का जो पैसा है उससे कहीं गुरुकुल ना बन जाए तो वो भी सरकार के कंट्रोल में रहेगा, वहां चाहे जितने, अ, मदरसे खुल जाएं कोई फर्क नहीं पड़ता। ये भेदभाव क्यों है भाई? हाँ, पूरे रा-, पूरे विश्व में दूसरे नंबर की आबादी जो मुसलमानों की हमारे राष्ट्र में रहती है और अपने आप को माइनॉरिटी कहलाते हैं। कौन सा माइनॉरिटी भाई? जाकिर नाइक कहता है कि मुसलमानों के लिए अगर कहीं स्वर्ग है, हेवन है, तो वो हिंदुस्तान है, भारत है। क्यों कहता है भाई? क्योंकि 99% पार्टी इनकी वकालत करती है। जाकिर नाइक इंतजार कर रहा है कि मोदी जी हटे, congress आए तो मैं वापस आऊं। क्यों भाई?
जब 2010 में आपकी पार्टी जातिगत जनगणना को लेकर दबाव बना रही थी, तब तो rss आपको चेता रही थी कि भाई इस मुद्दे पर आक्रामक तरीके से आगे ना बढ़ो, हिंदुत्व के एजेंडे को धक्का लग सकता है।
देखिए मैं एक चीज जानती हूं,
यानी टाइमिंग की बात है ना, आज आपको ये politics सूट करती है तो आप वापस इसी पर आ गए हैं। इससे पहले तो सोशल इंजीनियरिंग आपकी हमें पिछले 10 सालों खूब देखी।
नहीं मैं देखिए एक बात पूजा जी, जिन लोगों ने जाति जनगणना करा कराया अपने जो राज्य में कराई, वो क्यों नहीं उजागर कर रहे भाई? वो क्यों नहीं कर रहे? उन्हें किसी ने रोका है? करो उजागर। मैं एक चीज जानती हूँ, जाति जनगणना जो है सरकारों को योजनाओं का लाभ पहुंचाने के लिए या संविधान में जो अधिकार दिए हुए उसका लाभ पहुंचाने के लिए प्रयोग करना चाहिए, परंतु अगर वो हिंदुओं को बांटने का प्रयास करेंगे तो BJP आवाज उठाएगी।
ठीक है, इस बीच एक बार मैं विनोद जगदाले का रुख कर लेती हूँ। विनोद, विनोद कुछ कहना चाह रहे हैं, विनोद बोलिए।
अनिला जी, मेरा आपसे एक सवाल छोटा सा है, मैं आपको बड़ी बारीकी से सुन रहा था। मैं महाराष्ट्र में रहता हूँ, बचपन से छत्रपति शिवाजी महाराज को मैं पढ़ता आ रहा हूँ। आपने एक बयान अभी दिया कि छत्रपति शिवाजी महाराज हिंदू राष्ट्र की निर्मित करना चाहते थे, ये बयान सरासर गलत है। छत्रपति शिवाजी महाराज ये स्वराज की निर्मित करना चाहते थे, ना कि हिंदू मुसलमान वो करना चाहते थे। हमारे महाराष्ट्र में एक ऐसा इतिहास पेश किया जाता है कि छत्रपति शिवाजी महाराज को एंटी मुस्लिम बताया जाता है, लेकिन ये सरासर गलत है। छत्रपति शिवाजी महाराज के जो गढ़ और किले हैं वहां पर मुसलमान नमाज भी अदा करते थे। छत्रपति शिवाजी महाराज के कई सेवक मदारी मेहतर से लेकर वो मुसलमान थे। छ-, कृपया छत्रपति शिवाजी महाराज की एंटी मुस्लिम छवि मत कीजिए, अ, क्योंकि छत्रपति शिवाजी महाराज ने कभी भी हिंदू राष्ट्र की संकल्पना नहीं रखी। एक पार्टी रखती है, वो पार्टी कौन है ये आप भी जानती है।
बोले अनिला जी।
नहीं, पहली बात तो यह है कि विनोद जी जो बोल रहे हैं मुझे बिल्कुल आश्चर्य नहीं हो रहा है। इसी प्रकार का इतिहास पढ़ाया गया है पूरे भारतवर्ष को इस षड्यंत्र के तहत। मैंने जो इतिहास पढ़ा है, मैंने जो जानकारी करी है, ठीक है, उसके अनुसार शिवाजी महाराज जो हैं इस राष्ट्र को हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते थे, और उसमें गलती क्या है? अगर हिंदू राष्ट्र बनेगा तो क्या बाकी धर्म के लोग नहीं रह सकते हैं? हाँ, आप ये बता दीजिए, अगर इस्लामिक इस्लामिक कंट्रीज हैं, जो एक second hold on, Islamic countries है ये क्रिश्चियन कंट्रीज है, क्या वहां दूसरे धर्म के लोग नहीं रहते हैं?
होता है, हिंदू राष्ट्र अलग होता है।
क्या वो पूजा पाठ नहीं करते हैं? अपनी संस्कृति में जो उनको बताया जाता है वो नहीं करते हैं?
तो यानी हिंदू हिंदुत्व की बात करते करते अब BJP का क्या एजेंडा हिंदू राष्ट्र बनाना हो गया है क्या अनिला जी?
नहीं, हिंदू राष्ट्र देखिए ऐसा है, ये हमारा सेक्युलर भारत हो चुका है, परंतु अगर मेजोरिटी पॉपुलेशन को टारगेट किया वोट बैंक की खातिर तो हम आवाज उठाएंगे, उठाते रहे और अब भी उठाएंगे, मजबूती से कहेंगे हिंदू एक हो जाओ, नहीं तो पूजा जी सुनिए, हिंदू की एकता के लिए क्यों बोल रहे हैं?
हाँ, कौन टारगेट कर रहा है अनिला जी, कौन टारगेट कर रहा है? हम्म
अखंड भारत ईरान से लेके म्यांमार तक था, आज कहां रह गया? हाँ, आज आठ से ज्यादा राज्य यूनियन टेरिटरीज में हिंदू माइनॉरिटी में पहुंच गया, दूसरों में कगार पे खड़ा हुआ है। हाँ, चिकन नेक की बात होती है यहाँ पे, भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, ये बात होती है, और हम टुकड़े होने दें? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं होने देंगे। षड्यंत्र इनका है, परंतु मजबूती हमारे साथ।
विनोद, सवाल कुछ पूछना है तो पूछिए, मुझे लग रहा है आपके जहन में कहीं सवाल उठ रहे हैं। You are through to your audience through.
नहीं, मेरे जहन में ये सवाल, मेरे जहन में यही अनिला जी के बारे में सवाल है कि कभी भी छत्रपति शिवाजी महाराज ने कभी भी हिंदू राष्ट्र की बात नहीं की। स्वराज्य, स्वराज्य वो होता था कि खुद का राज्य। देखिए, जब छत्रपति शिवाजी महाराज का साढ़े तीन सौ साल के पहले का इतिहास की मैं बात करूं तो एक तरफ मुगल थे, तो दूसरी तरफ आदिल शाह थे, कुतुब शाह थे, ये सारे लोग वहां पर थे।
हाँ।
तब यहाँ पर मराठी आदमी हो या फिर हिंदू हो, उनमें जागृत करने के लिए ने स्वराज की निर्मित की, खुद का राज्य हो और वो खुद राजा बने, मतलब अपना यहाँ पर राजा हो, वो स्वराज होता है। हिंदू राष्ट्र की कभी बात नहीं की है। अक्सर ये देखा गया है कि गलत इतिहास पढ़ाया जाता है और गलत इतिहास की तरह छत्रपति शिवाजी महाराज की जो छवि है ना, वो एंटी मुस्लिम की जाती है। देखिए, छत्रपति शिवाजी महाराज ने मुगलों के खिलाफ आ, हमेशा लड़ाई लड़ी है, लेकिन कभी भी मुसलमान के तौर पर किसी की उन्होंने कभी बदनामी नहीं की, ना ही उन्हें कभी बुरा बताया है। मैं आपको बताना चाहता हूं, छत्रपति शिवाजी महाराज की फौज में भी पाँच सौ पठानों की टुकड़ी थी और वो छत्रपति शिवाजी महाराज के लिए किसी के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार थी। तो इस प्रकार से छवि है ना, वो छवि अलग करने की कोशिश की गई है।
हम्म
तो इसके बारे में आपको ये बताना चाह रहा था।
अब सीधा सीधा जो आरोप है विनोद, अब यहाँ।